Hello friends, welcome to my channel trade with pride. आज देखते हैं नेक्स्ट वीक हम लोग कैसे ट्रेड कर सकते हैं bank nifty nifty और Monday को मिड कैप nifty का भी एक्सपायरी वो भी देखेंगे। और आज का जो मेनली था वो IT sector था, ठीक है। तो आज का जो रैली आया था तो उसका मेन था IT sector. और IT sector को हम लोग बहुत दिन पहले एक बार डिस्कस किए थे, ये देख लो, शायद तब IT sector मेरे ख्याल से यहाँ पर कहीं पर था, आसपास इस लेवल पे था। हम्म, तो हम लोग ने कहा था कि ये वाला लेवल पे आने से आपको बाय करना है, या फिर ये वाला तो लास्ट जोन है कि जहाँ तक मैं देख रहा हूँ। और अगर कोई किसी को स्टॉक्स नहीं मिल रहा तो ईटीएफ भी वो बाय कर सकते। तो आप देख, देख रहे होंगे कि यहाँ से अच्छा खासा एक आया। और मैंने कहा भी था कि ये लाइफ टाइम अगर हाई टच करेगा तो बहुत सारा स्टॉक्स है जो बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा और उसमें आप लोगों को मिल गया होगा। अगर स्टॉक्स भी नहीं कोई बाय नहीं किया होगा तब भी उसको ईटीएफ में अच्छा खासा मिल गया, मतलब बहुत अच्छा मिल गया। और तो आप जाके वीडियो चेक कर लेना, कौन सा वीडियो अगर मुझे मिलता है तो मैं एंड स्क्रीन में डाल दूंगा। और तीन चार हफ्ता पहले और एक सेक्टर दिया था, वो अभी चल रहा है। देखो ये सब जब मैं देता हूँ कि हाँ बहुत टाइम तक देता हूँ, कभी कभी देखो ये बहुत फास्ट मूव कर गया IT sector, मुझे इतना बिलीव नहीं था कि इतना फास्ट मूव करेगा, लेकिन जो भी है फास्ट मूव कर गया। तो अभी जो अभी सेक्टर दिया वो भी बहुत टाइम के लिए दिया, बहुत लंबा टाइम के लिए, वो थोड़ा सा और ज़्यादा मुझे लगता है पोटेंशियल है और ज़्यादा भागी है, तो वो भी जाके वीडियो चेक कर लेना। तो अगर मैं हो सकता है तो मैं एंड स्क्रीन में डाल दूंगा उस वीडियो को भी और ये वाला वीडियो को भी डाल दूंगा, तो आप लोग जाके चेक कर लो। और जब भी मैं वीडियो बनाता हूँ पूरा देखो, क्योंकि मैं वीडियो की थंबनेल में नहीं देता हूँ कि कौन सा सेक्टर भागने वाला है, कौन सा क्या होने वाला है। मैं नॉर्मली मेरा वीकली एनालिसिस, डेली एनालिसिस जब भी करता हूँ वीडियो, उस वीडियो में भी बताता हूँ कि ये सेक्टर मुझे ऐसा लग रहा है आ, भाग सकता है। इसलिए हर दिन हर वीडियो अच्छे से देखो, पूरा देखो, तो आपको वहाँ पर इंसाइट मिल सकता है, ठीक है। तो अभी हम लोग पहले एनालाइज कर लेते हैं bank nifty nifty का। bank nifty जो वीकली कैंडल देख के तो लग रहा है कि जस्ट एक हॉल्ट टाइप का कैंडल है, ठीक है, और इसमें कुछ खास नहीं है, ये ना बेरिश दिख रहा है ना बुलिश दिख रहा है। आज का मतलब इस इस हफ्ता जो कैंडल प्रिंट हुआ है तो इसमें मुझे कुछ बेरिश और बुलिश दोनों में से कुछ भी नहीं दिख रहा, तो इसमें थोड़ा सा प्राइस एक्शन देखना पड़ेगा। तो प्राइस एक्शन हम लोग देखते हैं, ठीक है। और nifty का भी वीकली थोड़ा सा अलग टाइप का है, मुझे जो लग रहा है, मतलब थोड़ा अलग पैटर्न बन रहा है। और मैं लास्ट में कुछ बताऊंगा आप लोगों को, वो थोड़ा ध्यान से सुनना, बोरिंग हो सकता है लेकिन ध्यान से सुनना। अगर पैसा कमाना सबसे बोरिंग काम होता है दुनिया का, सबसे बोरिंग काम होता है पैसा कमाना, तो इसलिए आपको थोड़ा सा बोर होना पड़ेगा अगर आपको पैसा कमाना है तो, ठीक है। मैं यहाँ पर एंटरटेनमेंट के लिए नहीं हूँ, तो मैं जस्ट जो बोलता हूँ थोड़ा बोरिंग हो सकता है, लेकिन वही आपको पैसा कमा के देगा। तो bank nifty का जो अभी लग रहा है, देखो ये वाला जो अभी लेवल है थर्टी मिनट्स का टाइम फ्रेम है कि हम लोग वीकली ट्रेड करने वाले हैं ना, तो फिर ये वाला जो लेवल है इसके नीचे जाने से आपका एक लाइक बुलिश बेरिश साइड में हो जाएगा। और अगर इसको ब्रेक करता है, इस लेवल को ब्रेक करता है, then ये कंफर्म हो जाएगा। ये वाला मार्क कर लेना, ये वाला लेवल और ये वाला लेवल, इसको ब्रेक करने से आप थोड़ा सा शॉर्ट पोजीशन बना सकते हो, और इसको ब्रेक करते हो आप थोड़ा सा और ऐड कर सकते हो, और तब आप स्टॉप लॉस यहाँ कहीं पर लगा दो, जो भी एक, एक टॉप टाइप का बनेगा वहाँ पर लगा दो, और मार्केट में आप लोग देख रहे होंगे कि लाइक अजीब टाइप का वॉलेटिलिटी, अजीब टाइप का मैनिपुलेशन चल रहा है। अगर ये मैनिपुलेशन मैं डायरेक्ट बोल सक बोलूँगा कि ये मैनिपुलेशन ही है, क्योंकि नहीं तो देखो मतलब कुछ भी हो रहा है, ठीक है, कुछ भी मतलब कुछ भी टाइप का मूव हो रहा है और ये मैनिपुलेशन ही है। मतलब देखो आप इसको ब्रेक किया, यहाँ पर आया, देन दो तीन कैंडल होल्ड करके यहाँ से पूरा भाग गया, ठीक है। और nifty देखोगे तो आपको पता ही चलेगा, और एक एक सेक्टर पकड़ता है, उठाता है, देन और nifty को मैनेज कर रहा है कहीं ना कहीं। और आपका लाइक कुछ चुनिंदा स्टॉक्स ही है जो भागे जा रहे हैं, और बाकी स्टॉक्स आपका पोर्टफोलियो, अगर किसी का पोर्टफोलियो तो पोर्टफोलियो उतना परफॉर्म नहीं कर रहा है जितना कुछ चुनिंदे स्टॉक्स कर रहा है और इंडेक्स कर रहा है। ना आपका पोर्टफोलियो आगे बढ़ रहा है ना कुछ हो रहा है। ये एक बहुत बड़ा साइन है। और मेरा एक लाइक मैं एक चीज़ फॉलो करता हूँ वहाँ पर ना, मैं जब आ, मैं देखता हूँ कि देखो मैं बहुत साल से फॉलो कर रहा हूँ, मैं देखता हूँ कि ये, और मैंने बैकटेस्ट भी किया हुआ है उसमें, अगर देखो जब एन मतलब टोटल इंडिया मार्केट में स्टॉक्स फोर थाउजेंड प्लस था, मैं तब से उससे पहले ही तब भी मैं ये मतलब उसको मैं बैक टेस्ट भी किया था, तो उसको ना थ्री थाउजेंड, जब थ्री थाउजेंड प्लस स्टॉक्स था इंडियन मार्केट में, अभी तो लाइक ऑलमोस्ट फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड के प्लस होगा आई थिंक। तो थ्री थाउजेंड प्लस जब स्टॉक्स थे तब अगर उस मेरा जो मेरा एक इंडिकेटर है, मतलब मैं जो बना के रखता हूँ मतलब ऐसा, तो उसमें अगर सेवन हंड्रेड स्टॉक्स उस जोन पे आता है तब मतलब मार्केट थोड़ा मतलब क्या बोलते हैं उसको बुलिश, एक्सट्रीम बुलिश जोन पे जा चुका है सेवन हंड्रेड प्लस में। और अभी आप यकीन नहीं करोगे उसमें, और ये थ्री थाउजेंड में सेवन हंड्रेड था, अभी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड में थ्री हंड्रेड है, थ्री हंड्रेड प्लस। मतलब समझ सकते हो मतलब कितना ज़्यादा बुलिश है, मतलब कितना ज़्यादा बुलिश हो गया मार्केट। मतलब आ, कुछ भी हो रहा है, कुछ भी स्टॉक्स भाग रहा है। तो ये थोड़ा सा मैं लास्ट में बताऊंगा आपको क्या करना है नहीं करना है। तो ये, ये तो यहाँ पर हो गया, ठीक है, ये वाला लेवल और ये वाला लेवल ये बेरिश साइड के लिए। बुलिश साइड के लिए इसको अगर ब्रेक करता है मार्केट, इस लेवल को ब्रेक करता है तो हम लोग को एक आ, हो सकता है लाइफ हाई, नया लाइफ हाई भी मिलने देखने को मिल जाए, मतलब इसको भी ब्रेक करके ऊपर भी ये जा, जा सकता है। तो आपको क्या करना है, क्योंकि nifty ऑलरेडी टच कर चुका है तो bank nifty शायद उसको कैचअप करने के लिए आ, कोशिश करेगा। तो आपको क्या करना, बेसिक रखना है कि इसके ऊपर जब जाएगा तो छोटा सा स्टॉप लॉस डाल के, क्वांटिटी थोड़ा कम करके छोटा सा स्टॉप लॉस डाल के आप बुलिश साइड में करो। क्वांटिटी क्यों कम वो भी मैं बताऊंगा, लास्ट तक देखना इसलिए वीडियो। और जो इसको ब्रेक करेगा तब आप एक बेरिश पोजीशन बना सकते हो, देन इसको ब्रेक करेगा कंफर्म हो जाएगा तो बना सकते हो। लेकिन देखो मार्केट में अभी स्टॉप लॉस हिट होना एकदम कंपलसरी हो गया, तो आपको वो रिस्क मैनेज सब कुछ करके ही ट्रेड करना है, मनी मैनेजमेंट सब कुछ करके। अभी जो बंदा थोड़ा सा रिस्क मैनेजमेंट मनी मैनेजमेंट से थोड़ा सा मतलब वो ज़्यादा वाकिफ़ नहीं है, वो बहुत बुरा फंसेगा। क्योंकि देखो अगर कोई यहाँ पर कोई शॉर्ट किया होगा है, मतलब एकदम मैं उसको हेड्सअप कि ठीक है आपने यहाँ पर शॉर्ट किया, बहुत अच्छी बात है, बहुत सॉलिड है। लेकिन अगर आपने यहाँ पर शॉर्ट नहीं काटा तब हो गया आपका, ठीक, क्योंकि देखिए यहाँ तक गया, अब क्या पता इस ये और भी जाता, जैसे nifty किया था ये और भी चला जा सकता था, लेकिन वही आपको बुक करना पड़ेगा, आपको लॉसेस काटने पड़ेंगे, आपको स्टॉप लॉसेस देने पड़ेंगे। तो ऐसा ही है। अब यहाँ पर जो देखो गैप डाउन हुआ, अच्छा खासा मूव आया, यहाँ पर फॉलो थ्रू ही नहीं है, फॉलो थ्रू मिला, देन यहाँ पर साइडवेज चला गया, देन फिर से फॉलो थ्रू मिला, देन चला गया, मतलब कुछ भी हो रहा है, मतलब आप उसको ट्रेड नहीं कर सकते। या तो ऑप्शन सेल करो, दूर का ऑप्शन सेल करके बैठे, मैं आप बहुत दिन पहले भी वीडियो में बताया था कि दूर का ऑप्शन सेल करके बैठे रहो, उसमें प्रॉफिट मिलेगा, या फिर आप इंट्राडे करो तब प्रॉफिट मिलेगा, वो भी इंट्राडे में भी। अब देखो इसके बाद आप ये वाला के लिए मूव के लिए प्लान कर ही नहीं सकते, कर ही नहीं सकते। और आज सुबह ये वाला, पहले ये वाला दिया, देन ये वाला, देन इसके बाद ये, आप प्लान कर ही नहीं सकते, ठीक है। तो इसलिए आपको थोड़ा सा भी संभल के, या तो ऑप्शन सेल करो दूर का करके बैठे रहो, देखो क्या दोनों साइड का करके बैठे रहो, ऐसा ही कुछ हो सकता है, नहीं तो। और देखो अभी मत करो क्योंकि अभी बहुत सीन है मार्केट में होने वाला है, तो उसको थोड़ा सा ध्यान में रखना। तो ये bank nifty का हो गया। इसके नीचे, इसके नीचे कंफर्म, इसके नीचे और ज़्यादा कंफर्मेशन मिलेगा, इसके नीचे थोड़ा सा हम लोग बुलिश पोजीशन बना सकते हैं और इसके ऊपर हम लोग बुलिश के लिए देखेंगे, इस लेवल के ऊपर हम लोग बुलिश के लिए देखेंगे सिक्स फिफ्टी, इसके ऊपर हम लोग बुलिश के लिए देखेंगे और यहाँ तक देखेंगे, थोड़ा ट्रेल करेंगे हल्का सा, अगर नए लाइफ हाई बना भी सकता है तो उसके लिए हम लोग थोड़ा सा देखेंगे, ठीक है। तो अभी nifty देखते हैं, nifty कैसा दिख रहा है। nifty देखो वीकली, पहले वीकली टाइम फ्रेम देखते हैं, तो वीकली टाइम फ्रेम जो देख के जो लग रहा है, वीकली कैंडल देख के जो लग रहा है, ये थोड़ा सा ऊपर और जाएगा ऐसा लग रहा है, ठीक है। ऊपर थोड़ा सा और जाएगा, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और पाँच सौ पॉइंट का मुझे रैली दिख रहा है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक का ये शायद टच करेगा, या फिर वहाँ से शायद ये रिवर्स करना चाहिए। वीकली कैंडल देख के ऐसा लग रहा है कि ये थोड़ा सा ऊपर जाएगा, देन यहाँ से इसे रिवर्स कर सकता है, देन उसके नेक्स्ट वीक ऑनवर्ड्स ये थोड़ा सा रिवर्स कर सकता है, या फिर आप ट्वेंटी फाइव थाउजेंड इस वीक के नेक्स्ट वीक टच करके देन वहाँ से रिवर्स करे, देन के बीच में क्लोज हो, देन नेक्स्ट वीक ऑनवर्ड्स थोड़ा सा हम लोग को करेक्शन देखने को मिल सकता है कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड एक अच्छा खासा लाइक क्या बोलते हैं उसको, एक अचीवमेंट टाइप का भी हो जाएगा, एक लाइक लेवल हो जाएगा कि हाँ यहाँ तक, इसके ऊपर ज़्यादा जाना मुझे नहीं लगता कि एक बार में जाना जाएगा। तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड थोड़ा सा हो सकता है बाद में थोड़ा सा बैंड हो जाए, ठीक है। तो हम लोग को वीकली टाइम फ्रेम से ये देखने को मिल रहा है कि ये थोड़ा सा स्ट्रेंथ अभी भी है और थोड़ा सा और आगे जा सकता है। तो अभी हम लोग तो शॉर्ट टाइम फ्रेम में देख लेते हैं कि हम लोग कर क्या सकते हैं अभी, ठीक है, कैसे ट्रेड कर सकते हैं। देखो मैं एक इसको अगर ऊपर वाला ब्रेक करेगा तो आपको थोड़ा छोटा सा स्टॉप लॉस डाल के ऊपर ट्रेड करना है, और स्टॉप लॉस होता है स्टॉप लॉस जाने दो, स्टॉप लॉस देने मतलब दो, लेकिन आप उसको ज़बरदस्ती मत करो ऊपर ही जाएगा बोल के या फिर नीचे ही गिरेगा, ऐसे ज़बरदस्ती मत करो, अभी बहुत फंसोगे। और देखो इस लेवल को अगर क्रॉस करता है नीचे की तरफ, ठीक है, ये वाला जोन आज का जो लो है, मतलब आज का जो लो है और आज का जो हाई है ये इंपॉर्टेंट है, ये तोड़ेगा तो ऊपर थोड़ा सा और जा सकता है और ये तोड़ेगा तो नीचे और जा सकता है, लेकिन आप इसको कंपलसरी मत मानो क्योंकि मैं बार बार बोल रहा हूँ बहुत ज़्यादा मैनिपुलेशन चल रहा है।
तो आपको थोड़ा सा संभल के करना ज़रूरी है अभी। और नीचे कंफर्मेशन कब और ज़्यादा कंफर्म कब हो जाएगा, जब ये वाला जोन, ये वाला जोन या फिर ये वाला, ये वाला तोड़ेगा, ये वाला तोड़ेगा, तो ऑल, ऑलमोस्ट आपका एक, एक मतलब डाउन साइड का आपका कंफर्मेशन ज़्यादा मिल जाएगा कि अभी डाउन साइड आ सकता और ज़्यादा। इसको क्रॉस करेगा आप पोजीशन जैसे bank nifty की तरह, और इसके नीचे आप थोड़ा सा कंफर्म होके और थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी ऐड कर सकते हो। यहाँ पर थोड़ा क्वांटिटी ऐड करो, देन यहाँ पर थोड़ा क्वांटिटी ऐड करो। बुलिश साइड में भी आप थोड़ा सा हल्का क्वांटिटी रखना, fifty percent quantity, thirty forty percent quantity ही रखना, और छोटा सा स्टॉप लॉस रख के ट्रेड कर सकते हो। और चार पाँच सौ पॉइंट का और मुझे रैली दिख रहा है जो वीकली टाइम फ्रेम देख के जो ऐसा लग रहा है, ठीक है। ये हो गया nifty का भी हो गया, nifty का हम लोग देख लिए। अभी हम लोग मिड कैप nifty देखते हैं जो Monday के दिन एक्सपायरी है। मिड कैप nifty पे हम लोग देखते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में देखते हैं तो सबसे अच्छा रहेगा। और मिड कैप nifty में थोड़ा सा इंटरेस्टिंग दिख रहा है मुझे, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग दिख रहा है। ऐसा लग रहा है कि मार्केट शायद हो सकता है कि Monday के दिन एक बाउंस बैक आए। देखो बुलिश ट्रेड करना है, बेरिश नहीं करना है मिड कैप nifty में, लेकिन थोड़ा सा कंडीशन है। एक तो इसको तोड़े तब आप हल्का सा छोटा सा स्टॉप लॉस डाल के इसके लिए ट्रेड कर सकते हो, इतना इसके, इसके लिए ट्रेड कर सकते हो, इस लेवल के लिए ट्रेड कर सकते हो, मतलब पचास साठ पॉइंट का एक हल्का सा ट्रेड मिल सकता है आपको अगर इसको ये तोड़ता है हाई को, ठीक है। अगर फ्लैट ओपन होता है और इसको तोड़ता है देन सेकेंड हाफ में तोड़ता है, देन आपके पचास साठ पॉइंट सत्तर पॉइंट का एक मूव मिल सकता है। बहुत बड़ा गैप अप दे दे, देन आप वेट करो, गैप अप दे के जब ये थोड़ा सा नीचे आके देन साइडवेज रह के देन ब्रेक करे तब आप उसको ट्रेड कर सकते हो। ये गैप अप में, बहुत बड़ा गैप डाउन में आप फिर वेट करो, बहुत बड़ा गैप डाउन में आपको वेट करना है और देखना है कि कहाँ जा रहा है ये, ठीक है। देखना है कि ये अगर नीचे जाके फिर ये जा रहा है देन आप उसको ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। पहले नीचे जाने दो और थोड़ा सा या ऊपर जाने दो, या फिर यहाँ पर हो सकता है कि गैप डाउन होने के बाद थोड़ा ऊपर जाए, देन यहाँ पर साइडवेज रहे, देन सेकेंड हाफ के टाइम में थोड़ा ब्रेक करे, देन आप उसको ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। और एक देखो बुलिश ही करना है लेकिन देख के प्राइस, गैप डाउन में प्राइस एक्शन देखना है, गैप अप में भी प्राइस एक्शन देखना है, फ्लैट में भी प्राइस एक्शन देखना है, ठीक है। और यहाँ पर अगर सबसे बेस्ट ट्रेड आपको कैसे मिल सकता है, फ्लैट ओपन हो और मार्केट धड़ाम से गिरे, ठीक है, मार्केट धड़ाम से गिरे और एकदम इस लेवल तक आए, ये वाला जोन तक आए या फिर और थोड़ा डीप आए, इस जोन तक आए, ठीक है, इस जोन तक आए। यहाँ पर आपको कुछ पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में अगर कुछ भी बुलिश पैटर्न दिख रहा है देन आप इसको ट्रेड करो, या फिर फ्लैट बना रहा है, थोड़ा सा पाँच मिनट में चार पाँच कैंडल फ्लैट बनाया देन इसको ब्रेक कर रहा है, तब आप उसको ट्रेड कर सकते हो और बहुत बड़ा टारगेट मिल सकता है, ऑलमोस्ट लाइक आपका एक सौ डेढ़ सौ पॉइंट का टारगेट मिल सकता है। सेकंड हाफ में अगर मिड कैप nifty में सौ पॉइंट का टारगेट मिल गया, एक सौ, एक सौ बीस पॉइंट का टारगेट मिल गया तो आपका बल्ले बल्ले हो सकता है। तो इसको आप ध्यान रखना, बुलिश ट्रेड ही करना है लेकिन सोच समझ के, अंधाधुन बुलिश नहीं, क्योंकि अगर मेरा फेवरेट होगा ये वाला फ्लैट ओपन हो देन इस जोन तक आए या फिर एटलीस्ट इस जोन तक आए, तब मेरा फेवरेट रेट होगा three twenty five, three hundred के लेवल तक आए, मेरा फेवरेट ट्रेड होगा। फ्लैट ओपन हो गया थ्री ट्वेंटी फाइव तो एटलीस्ट आना चाहिए। देन यहाँ पर अगर कुछ बुलिश बनता है तब मैं करूँगा, या फिर थोड़ा इस लेवल पे आने से भी होगा, लेकिन आपको बुलिश कुछ यहाँ पर फ्लैट बेस बनाना पड़ेगा, या फिर कुछ बुलिश एक मॉर्निंग स्टार पैटर्न बनाए, कुछ भी बनाए, आपको एक बुलिश पैटर्न दिख रहा है आँखों से, तभी आप उसको ट्रेड करना, ठीक है। और फ्लैट में अगर देखो इसको ब्रेक करते तो ये छोटा सा टारगेट के लिए आप ट्रेड कर सकते हो। तो बड़ा टारगेट के लिए आपको ये वाला ही मुझे मेरे लिए फेवरेट है। अगर फ्लैट ओपन ओपन होकर थोड़ा सा नीचे आए तभी मैं उसके लिए थोड़ा सा बड़ा टारगेट के लिए प्लान करूँगा, ठीक है। ये तो हो गया बात। देखो अभी सबसे इंपॉर्टेंट बात है, अगर मार्केट इसी जोन पे रहा जहाँ पर है अभी, इसी जोन पे रहा मार्केट, इसको nifty मान लो, जो भी मान लो, इसी जोन पे रहा जहाँ पर अभी है, तब भी 23 को जो आपका बजट है उस दिन मुझे लगता है चार जून वाला सीन होने वाला है, ठीक है। और अगर और ऊपर जाता है मार्केट और वहाँ पर रहता है, अगर मान लो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे अगर रहता है, तब अगर बजट के दिन ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास रहता है मार्केट, बजट के ट्वेंटी थ्री बजट है, तब तो मुझे लगता है उससे भी भयंकर हो सकता है, ठीक है। तो अभी अगर कोई भी स्विंग करता है, जिसका स्विंग मतलब जो मान लो हफ्ता दस दिन के लिए या हफ्ता दस दिन के लिए ट्रेड करता हो, स्टॉक्स लिया हुआ हो, या फिर जो दो तीन महीना के लिए भी स्टॉक्स लिया हुआ हो, ठीक है ना, दो तीन महीने के लिए स्टॉक्स लिया हो, वो भी एटलीस्ट थोड़ा सा कैश कर ले। देखो ये अभी खुद का देख लो, मैं इसमें ज़्यादा फोर्स नहीं करूँगा, लेकिन कैश कर लो तो बेटर होगा, ठीक है। बाद में देख लेना, मतलब बजट के बाद देख लेना, वो बाद में इन्फ्यूज़ कर लेना, हो सकता है बजट में कुछ अपॉर्चुनिटी मिल जाए। और बजट के स्टॉक्स बहुत यूट्यूब में चल रहा है, बजट थीम, ये थीम ये थीम, मत पढ़ो इसमें। अभी मार्केट बहुत ज़्यादा एक्सटेंड हो चुकी है। देखो अभी यहाँ से हो सकता है छब्बीस हज़ार चला जाए, हो सकता है बजट के दिन पच्चीस हज़ार से छब्बीस हज़ार भी चला जाए, मैं मना नहीं कर रहा, हो सकता है। लेकिन देखो ये सब चीज़ों में आप मार्केट के लिए इन सब चीज़ों के लिए नहीं आए। आप एक, आप अपना एक थॉट प्रोसेस रखते हो, आप अपना एक फंडामेंटल रखते हो, उसको अगर आपने चेंज कर दिए जस्ट एक दिन देख के, तब आप बाद में बुरा फंसोगे। आपको जब भी कभी भी मार्केट में थोड़ा डिप आएगा, आप खरीदने के लिए आपका माइंडसेट बदल जाएगा, आपका साइकोलॉजी चेंज हो जाएगा, आप, आप मतलब आपका साइकोलॉजी पूरा बिगड़ चुका होगा। तो इसलिए देखो मैं स्टॉप लॉसेस दे रहा हूँ, क्यों दे रहा हूँ, इट्स ओके, क्योंकि मार्केट हमेशा से नहीं रहेगा, दो महीना बाद चेंज होगा, तीन महीना बाद चेंज होगा, तब मैं मेरा काम कर सकता हूँ अच्छे से। क्योंकि देखो इसके पहले अगर तो मेरा चार पांच वीडियो पहले आप अब कभी भी वीकली एनालिसिस देखना मेरा, या फिर आ, मैं बहुत मतलब सही होता था, अगर मैं बोलता था यहाँ तक जाने में पंद्रह सौ दो हज़ार पॉइंट का भी मूव मिलता था bank nifty में, मतलब इजीली मिल जाता था, ऐसा टाइप का, इजीली मतलब इजीली नहीं था, लेकिन वो जो अभी स्ट्रगल में कर रहा हूँ वो तब मुझे देगा मार्केट 2000 3000 पॉइंट डायरेक्शनल बिना कुछ मतलब वो किए, क्योंकि मैं अभी पंक्चुअल हूँ, अभी सिस्टमेटिक वे पे ट्रेड कर रहा हूँ, इसलिए इसलिए आपका सिस्टम को मत तोड़ो। थोड़ा प्रॉफिट आँखों से के सामने से जा रहा है, इट्स ओके. मेरा भी परसों के दिन, परसों जब ये वाला आया था, मतलब bank nifty में भी ऐसा मूव आया था, तब मेरा बहुत अच्छा प्रॉफिट चल रहा था, बहुत ही अच्छा। उसको मैं आज जस्ट कॉस्ट टू कॉस्ट उसको मैंने निकाला, ठीक है। तो ऐसा ही होता है, आपको देखना पड़ता है कि क्या चल रहा है मार्केट, ठीक है चलने दो, दिक्कत नहीं है। अगर मार्केट में बोल रहा हूँ, अगर nifty nifty खोल लेता हूँ, थोड़ा और ऊपर चला जाता है, थोड़ा और ऊपर चला जाता है, और तब बजट आता है, बजट आता है, बजट में जस्ट सिंपल बजट आता है, मतलब जैसा एक्सपेक्टेड था वही बजट आए, फिर भी गिरेगा, धड़ाम से गिरेगा अगर ऊपर रहता है तो। और अगर थोड़ा देखो, मेरा क्या एक्सपेक्टेशन था कि थोड़ा यहाँ से ही मेरा एक्सपेक्टेशन था थोड़ा सा और करेक्शन दे, then prebudget rally ये वाला जो था यहाँ से देन ऐसा होता तब मेरा मेरे लिए ठीक था। अगर अभी यहाँ मार्केट कहीं यहाँ पर आसपास होता तब भी ठीक था, और यहाँ पर थोड़ा सा घूम रहता देन तेईस तारीख को ऊपर जाने का एक स्कोप था, या फिर तब एक बजट थी ये सब में आप काम कर सकते थे। लेकिन अभी कुछ अभी आप यहाँ पर बजट के लिए प्रिपेयर हो जाओगे ना, और मैं एक बार बार बता रहा हूँ, अभी जो गिरेगा ना आप कुछ नहीं कर पाओगे, आपका हाथ में भी अगर कोई शॉर्ट भी करना है तो उसका हाथ में भी नहीं आएगा। और जो स्टॉक्स थे आप बस देखते रह जाओगे, सौ रुपये का स्टॉक्स कब 95 पहुंचा, कब 90 पहुंचा, कब 85 पहुंचा, बस देखते रह जाओगे। आप उसको बुक करने के लिए आपका हाथ मतलब नहीं जाएगा, क्योंकि इतना जल्दी से फॉल करेगा ना, आप सोच नहीं सकते। आप सोचोगे 80 95 में है, ठीक है, थोड़ा सा देखता हूँ 97 जाएगा तो मैं निकल जाऊंगा, 97 आएगा ही नहीं, 90 चला जाएगा। फिर आप सोचोगे 92 आएगा तो निकल जाऊंगा, 92 जाएगा ही नहीं, 85 चला जाएगा। ऐसा गिरेगा क्योंकि आपको वक्त ही नहीं देगा, आपको सोचने के लिए वक्त नहीं देगा अभी बहुत। मतलब यहाँ से आप सोच सकते हो, यहाँ से क्या बदल गया मार्केट में, क्या बदल गया मुझे ये बताओ, चेंज क्या हुआ है। आप बोलोगे आपका आर्ग्यूमेंट होगा तो यहाँ पर ऐसा क्यों गिरा था, यहाँ पर क्या चेंज हुआ था? चेंज हुआ था, बहुत चेंज हुआ था। सरकार एक तरफा सरकार नहीं बना, ठीक है। क्या कहाँ से अभी कितना परसेंट, पंद्रह percent, can you believe that, पंद्रह परसेंट मतलब इंडेक्स पंद्रह परसेंट भागा। और यहाँ पर बहुत चेंज हुआ, सरकार एक तरफा नहीं रहा, अभी भी आप देख रहे हो कुछ भी नहीं कर सकता, ऑपोजिशन भी है अभी, और अभी एक तरफा नहीं चल सकता। अभी बस अभी सरकार कॉरपोरेट के लिए इतना नहीं देख सकता, अभी थोड़ा सा उसको आम लोगों के लिए भी देखना, उसके अलायंस भी हो उन लोगों को भी देखना, सब कुछ करना है अभी। तो अभी वैसा नहीं है कि कुछ भी लागू कर दिया चल गया, है ना। तो अभी इसके लिए बहुत कुछ सोचना पड़ेगा, पार्लियामेंट में बहुत कुछ पास होना पड़ेगा, बहुत कुछ सीन है अभी इसमें। तो ये जो था ये कोई जस्ट एक नीजर कर रिएक्शन नहीं था, ये एक सच में एक मतलब मेजर रिएक्शन था, ये नोटिसेबल रिएक्शन था। तो इसके बाद जो ये आया, ये तो मतलब हाँ यहाँ पर अभी यहाँ अभी भी यहाँ पर रहता मार्केट, मुझे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इतना दूर तो आ, मतलब ज़्यादा चला गया। एट हंड्रेड से कितना, मतलब अभी भी आपका दो हज़ार पॉइंट ऑलमोस्ट ऊपर है। जो भी है, अभी आपको देखना है कि बजट के टाइम पे मार्केट कहाँ रहता है, ठीक है, बजट के आसपास कहाँ रहता है। अगर ऊपर रहता है देन प्रिपेयर रहो कि आपको झटका लगने वाला है, और अगर थोड़ा अभी करेक्शन करता है देन ओके, देन मैं उसमें कुछ नहीं बोलूँगा। अगर थोड़ा करेक्शन, करेक्शन थोड़ा मतलब इतना थोड़ा भी नहीं, थोड़ा ज़्यादा, मतलब एटलीस्ट यहाँ से हज़ार पॉइंट के आसपास, यहाँ तक, इस लेवल तक, एटलीस्ट इस लेवल तक तेईस हज़ार छः सौ, तेईस हज़ार पाँच सौ तक आए अगर मार्केट तेईस तारीख से पहले पहले, तो एक ही हफ्ता टाइम है बस। नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट वीक भी ट्रंकेटेड है क्योंकि चार ही trading सेशन है, देन टोटल पाँच trading सेशन है, तो पाँच trading सेशन में हज़ार पॉइंट गिरना है। अगर यहाँ पर भी रहा, अगर इस जोन पे रहा तो शायद ऐसा वाला एक फॉल आएगा, ठीक है। और अगर थोड़ा नीचे रहा तो भी ऐसा वाला फॉल आएगा, और अगर थोड़ा ऊपर रहा तो ऐसा वाला फॉल आएगा, मतलब यही तक आएगा एटलीस्ट, लेकिन कहाँ से आएगा वो डिपेंड करते हैं। हो सकता है तेईस तारीख अगर देखो, तेईस तारीख को बजट आए, दिन एक दिन में अगर ये गिरा तब तो हो गया। और इसलिए मैं बोल रहा हूँ अभी अगर थोड़ा गिर के देन वहाँ पर रहता है देन आपके पास मतलब स्कोप है कुछ, है ना। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ, पहले ही बोला था बोरिंग होगा, लेकिन सुनना, और पैसा भी रखो, थोड़ा सा कैश रखो। मैं फिर से बोल रहा हूँ आपकी मर्जी है, आप जानते हो, मुझे नहीं पता, लेकिन अगर देखो आप लोग बोलोगे अभी आर्ग्यू करोगे एफ आई बाय कर, एफ आई अगर बाय कर ना तो एफ आई सेल भी कर रहा है यार, फिर जाके देखो। तो अगर मान लो हज़ार करोड़ का टोटल नेट बाइंग है उसका, ठीक है, तो देखना कि चौदह हज़ार करोड़ बाय सेलिंग किया है, देन पंद्रह हज़ार करोड़ बाइंग किया, देन पंद्रह हज़ार को कहाँ बाइंग किया। जैसे हो सकता है आज आईटी में बाई किया हो, हो सकता है एफएमसीजी में बाई किया हो, कहाँ पर बाई किया आपको थोड़ी पता है, नहीं पता है ना। तो वो बाई कहीं ना कहीं कर रहा है, कहीं ना कहीं सेल कर रहा है। तो क्या, और उसका व्यू तो लंबा है, उसका व्यू तो लंबा है। जहाँ पर फ्रॉथ है, मान लो कोई स्टॉक्स मतलब टू टाइम्स थ्री टाइम्स हो गया पिछले दो तीन महीने में, वहाँ से वो निकल रहा है, है ना, वहाँ से निकल रहा है। और जहाँ जो देखा स्टॉक्स थोड़ा साइडवेज है अभी, इस ऐसा जगह ऐसा ट्रेड कर रहा होगा कोई स्टॉक्स, ऐसा ट्रेड कर रहा होगा, तो वहाँ पर वो थोड़ा सा पैसा डाल रहा है, तो आपको बाइंग फिगर भी दिख रहा है, उसको प्रॉफिट भी हो रहा है। देखो उस वो मान लो कि अभी कोई स्टॉक्स उसने सौ में खरीदा था, मैं आपको बता रहा हूँ लॉजिकली एक चीज़, वो उसका दो सौ भाव हो गया, ठीक है, उसका दो सौ भाव हो गया, यहाँ पर उसने लगाया था दस हज़ार करोड़, ठीक है, ये हो गया बीस हज़ार करोड़ हो गया, दो सौ का भाव होने के बाद बीस हज़ार करोड़ हो गया। तो यहाँ से वो सेवेंटी परसेंट स्टॉक निकाल दिया, फोर्टीन थाउजेंड करोड़ हो गया, ठीक है।
फोर्टीन थाउजेंड करोड़ हो गया और पंद्रह हज़ार करोड़ बाय कर लिया, ठीक है। उसके जेब से क्या गया, कुछ नहीं। यहाँ पर चार हज़ार करोड़ का प्रॉफिट भी और छः हज़ार करोड़ का स्टॉक्स भी पड़ा हुआ है और पंद्रह हज़ार करोड़, एक करोड़, एक, एक हज़ार करोड़ पावर से दिया, तो क्या फ़र्क पड़ता है उसको? ये लॉजिकल है, आप लॉजिकल, आप थोड़ा मैथ्स लगाओ, लॉजिकल है कि नहीं, है ना। वो बस हज़ार करोड़ और चार हज़ार करोड़ तो उसका ऑलरेडी प्रॉफिट चल रहा है, वो हज़ार करोड़ ही लगाया, पंद्रह हज़ार करोड़ बाई किया और वो पंद्रह हज़ार एक ही स्टॉक में ना लगाया हो, चार पाँच स्टॉक्स में लगाया हो। जस्ट मैं बोल रहा हूँ, एक, एक हाइपोथेटिकल बता रहा हूँ, ऐसा एग्जैक्ट होना ज़रूरी नहीं है, लेकिन ऐसा ही ऐसे हो रहा है क्योंकि वो, वो बहुत दिन पहले इन्वेस्ट करके रखा था, वो सब स्टॉक देख रहा है, वो हाइपर प्रॉफिट दिखा रहा है, देन वहाँ से निकल रहा है वो, देन वही पैसा कहीं और लगा रहा है थोड़ा थोड़ा करके। तो ये आपको समझना पड़ेगा। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, शुक्रिया और अपना ख्याल रखना।